कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आज की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। पिछली कक्षा में हमने अम्ल देखा था, अम्ल के क्या क्या एग्जाम्पल हैं, अम्ल के आधार देखा था, स्रोतों के आधार पर। साथ ही आज जो हमारा टॉपिक होगा वो क्षार पर होगा, क्योंकि अम्ल और क्षार दोनों ही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जो आज हम टॉपिक देख रहे हैं वो अम्ल वर्षा और क्षार है, क्योंकि अम्ल वर्षा भी पढ़ना बहुत जरूरी है अगर आप अम्ल पढ़ रहे हैं। अम्ल वर्षा क्या होता है, इसके कारण क्या है, इसके प्रभाव क्या है, ये सभी चीजें समझेंगे। साथ ही क्षार क्या होता है, क्षार को भी हम समझते चलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अम्ल वर्षा से। क्या होता है अम्ल वर्षा? सबसे पहले एसिड रेन, जिसे हम क्या कहते हैं, एसिड रेन। तो क्या होता है एसिड रेन, अम्ल वर्षा क्या होता है? तो यह वर्षा का जल होता है। अर्थात अगर मान लीजिए आपके वर्षा का जल का pH मान, वर्षा जल के जल का pH मान अगर 5.6 से कम है तो ये क्या कहलाता है आपका, अम्लीय वर्षा कहलाता है या एसिड रेन कहलाता है। दूसरी चीज ये कि अगर ये अम्ल वर्षा नदी में जाकर मिल जाए तो नदी का जो जल होगा उसका भी pH मान कम हो जाएगा, साथ ही उसमें रहने वाले जीवधारियों पर भी इसका बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। मुख्य रूप से ये हमारे वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण होता है। ये जो दो गैस होते हैं वो अम्ल वर्षा के मुख्य स्रोत होते हैं, इनके कारण ही एसिड रेन होता है और इसका बड़ा ही दुष्प्रभाव देखने को मिलता है, चाहे वो जीव जंतु हो, चाहे वो प्लांट्स हो, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। इवन आपके जो बड़े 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 आप महल वगैरह देखते हैं, जैसे ताजमहल, ताजमहल पर भी इसका बहुत बुरा प्रभाव देखने को मिला है। सबसे पहले ये तो हो गई परिभाषा की बात, हमने जाना कि जो वर्षा का जल होता है अगर उसका pH मान 5.6 से कम हो जाए तो वो क्या कहलाएगा, आपका वर्षा का जल कहलाएगा। इसके कारण और प्रभाव को हम समझेंगे। सबसे पहले हम कारण देखेंगे।
अम्ल वर्षा के कारण क्या ऐसे केस हो सकते हैं जिसके कारण हमारा एसिड रेन होता है? तो सबसे पहले जीवाश्म ईंधन बिजली संयंत्रों, वाहनों और तेल रिफाइनरों द्वारा हवा में जारी सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड अम्ल वर्षा का सबसे बड़ा कारण है। क्योंकि ये क्या है आपका, ये जीवाश्म ईंधन बिजली है, ठीक है। इसमें क्या होता है आपका, मुख्य रूप से दो गैस, सबसे पहले आपका सल्फर डाइऑक्साइड और दूसरा हमने देखा आपका नाइट्रोजन ऑक्साइड। तो ये गैस बनते हैं और ये गैस के कारण ही अम्ल वर्षा हमें देखने को मिलता है। ये तो हो गया बिजली संयंत्र। दूसरा क्या है, दूसरा आपका हम देख सकते हैं, दूसरा आपका ये, अब जितने भी वाहन देखते हैं ना, वाहन से निकलने वाला जो धुआं होता है ना, इसके कारण भी एसिड रेन देखने को मिलता है। साथ ही आप ये देख सकते हैं, ये सब के कारण जहां पास आपका तेल रिफाइन होता है ना, तेल रिफाइन के कारण भी ये गैस जब उत्पन्न होते हैं तो इसके कारण भी एसिड रेन होता है। तो ये क्या हो गए आपके कुछ कारण हो गए। आगे बढ़ेंगे, जब वायुमंडलीय प्रदूषक जैसे तत्व, जब वायुमंडलीय प्रदूषक तत्व जैसे नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, इन लोग क्या करते हैं, वर्षा के जल के साथ अभिक्रिया करते हैं या प्रतिक्रिया करते हैं और बारिश के साथ नीचे आते हैं, तो इसके परिणाम स्वरूप अम्लीय वर्षा होती है। जैसे मान लीजिए ये आपका क्या है, बादल है, ठीक है। अब ये गैस क्या हो रहे हैं, ऊपर उठते हैं, लेकिन जब पानी गिरता है तो ये क्या होते हैं, गैस से टकराते हैं, तो इसी के कारण क्या होता है, इन लोगों का आपस में प्रतिक्रिया होता है और अम्ल वर्षा का प्रभाव बढ़ता है। अम्ल वर्षा हमेशा अम्लीय होता है क्योंकि इसका pH मान हमेशा कम होता है। अगला पॉइंट है, अम्ल वर्षा का मुख्य कारण वायु प्रदूषण होता है। याद रखिएगा, अगर वायु प्रदूषण नहीं होगा तो अम्ल वर्षा भी नहीं होगा, क्योंकि वायु प्रदूषण मुख्य रूप से किन दो गैसों के कारण देखने को मिलता है, एक तो नाइट्रोजन ऑक्साइड और एक आपका सल्फर ऑक्साइड। तो अम्ल वर्षा किसका कारण है, एक तो ये आपका वायु प्रदूषण का कारण है। आप जितने भी वाहन वगैरह देखते हैं, चाहे वो कार हो, ट्रक हो, बाइक हो, स्कूटी हो, कोई सा भी वाहन हो, इन सब के कारण क्या होता है, ये देखने को हमें मिलता है। अम्लीय वर्षा का परिणाम तब होता है जब सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड वायुमंडल में उत्सर्जित होते हैं और पवन और वायु धाराओं द्वारा ले जाए जाते हैं। याद रखिएगा, अम्ल वर्षा के जो दो बेसिक कारण है ना, वो घूम फिर कर इन गैसों पर ही आएगा। एक तो आपके नाइट्रोजन ऑक्साइड और एक सल्फर डाइऑक्साइड। तो इनके कारण आपका क्या होता है, अम्ल वर्षा होता है। साधारण पानी जिसका उपयोग हम पीने के लिए करते हैं, उसका pH मान क्या होता है, सात होता है। अब याद रखिएगा, अगर pH मान सात है तो हम उसे क्या कहते हैं, उदासीन कहते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा। अगर pH मान सात से अधिक है, ठीक है, तो हम उसे क्या कहते हैं, तब हम उसे क्षार कहते हैं। और सात से pH मान कम होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, अम्ल कहते हैं। तो इसे हम अम्लीय वर्षा क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका pH मान क्या होता है, सात से कम होता है। हमने देखा कि वर्षा का जल, जब वर्षा के जल का जब pH मान कितना हो, 5.6 से कम हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम अम्ल वर्षा कहते हैं।
आगे बढ़ेंगे, यदि इस पानी का pH मान सात से कम हो जाता है, किस पानी का pH मान? हम जो पानी पीते हैं उसका pH मान सात से कम हो जाता है तो वह अम्लीय एसिडिक हो जाता है, क्योंकि अम्ल का pH मान सात से कम होता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, pH मान सात से कम होता है। तो अगर कोई आपसे पूछे, एक बेसिक क्वेश्चन है कि अम्ल कब होगा, जब pH मान सात से कम होगा। pH मान याद रखिएगा सात से चाहे कितना भी कम हो जाए, वो हमेशा चाहे 3.5 हो, चाहे 3 हो, 2 हो, चाहे आपका 5.6 हो, 5.5 हो, 6 हो या 6.5 हो, ये सभी आपका क्या कहलाएंगे, अम्लीय कहलाएंगे। लेकिन 7.2, 7.5, 8.10, ये सारी चीजें क्या कहलाएंगे आपका, ये सारी चीजें आपका क्षारीय कहलाएंगे। लेकिन जब सात होगा तो ये आपका कौन सी श्रेणी में आता है, ये आपके उदासीन श्रेणी में आता है। आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट है अम्लीय वर्षा वह वर्षा होती है जिसमें मुख्य रूप से रासायनिक तत्व एवं प्रदूषण का मिश्रण होता है। ये परिभाषा बता रहा है कि अम्लीय वर्षा क्या होता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अम्लीय वर्षा क्या होता है, तो अम्लीय वर्षा वह वर्षा होती है जिसमें मुख्य रूप से रासायनिक तत्व एवं प्रदूषण मिक्स होता है या मिश्रण होता है। अम्ल वर्षा मुख्य रूप से सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का मिश्रण होता है। किस अम्ल का? एक तो आपका सल्फ्यूरिक अम्ल जिसका फॉर्मूला क्या होता है, जिसका formula H two S O four होता है, और दूसरा आपका नाइट्रिक अम्ल जिसका फॉर्मूला एच एन ओ थ्री होता है। इस चीज को याद रखेंगे, नाइट्रिक अम्ल सल्फ्यूरिक अम्ल का फॉर्मूला सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर और नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री होता है। अम्लीय वर्षा का जल जब नदी में प्रभावित होता है तो नदी के जल का pH मान कम होता है, ये हमने देखा। और ऐसी नदी में जीवधारियों का रहना बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, कठिन होता है। इवन कभी-कभी तो देखने को मिलता है कि जीवधारी सरवाइव ही नहीं कर पाते हैं और खत्म हो जाते हैं, और उनकी प्रजनन जो दर होती है ना वो भी प्रभावित होती है। तो अम्ल वर्षा हमारे लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। चलिए अब अम्ल वर्षा एसिड रेन का हमारे जीवन पर, हमारे आसपास के वातावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसे भी हम समझेंगे। सबसे पहले प्रभाव देखने से पहले एक बार हम लोग कारण को रिवीजन करेंगे, साथ ही अम्ल वर्षा क्या होता है ये भी हम समझेंगे। यहाँ ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम लोग देख रहे थे एसिड रेन, तो हमने देखा एसिड रेन क्या होता है। तो एसिड रेन मुख्य रूप से जो प्रदूषण होती है, जो वायु प्रदूषण होती है, उसका मुख्य कारण होता है। जब बारिश होने वाली होती है तो ये क्या करते हैं, आपस में क्रिया करते हैं, जिसके कारण एसिड रेन जैसी समस्या उत्पन्न होती है। और यही क्या होती है, वर्षा के जल के रूप में नीचे आती है। और वर्षा का जल जब 5.6 हो जाता है या उससे कम हो जाता है तो हम उसे एसिड रेन कहते हैं। और निश्चित रूप से ये नदी में, पानी में प्रभावित होगा तो इससे जीव जंतुओं पर भी बुरा असर पड़ेगा। तो ये किसकी बात हो गई, एसिड रेन। साथ ही इसमें सबसे खतरनाक हमने गैस देखा, एक तो आपका SO2 और एक NO2। तो ये क्या करते हैं, हमारे वातावरण को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं क्योंकि ये एसिड रेन को उत्पन्न करते हैं। तो ये हमने देखा अम्ल वर्षा क्या होता है। कारणों में हमने समझा, यहाँ पर हम कारण देख रहे थे कि आपका जो जीवाश्म ईंधन बिजली संयंत्र होता है, जो आप इमेज के थ्रू देख सकते हैं, ये इमेज जो आप लोग देख रहे हैं, तो इसके थ्रू क्या होता है आपका, इसके थ्रू आपका सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड बनते हैं। साथ ही आपके वाहनों से और तेल जो रिफाइन होते हैं वहां से भी हवा में जारी जो गैस होता है उसके कारण भी अम्ल वर्षा होता है। ये देख चुके थे, ये इमेज से आप देख सकते हैं ये किसका है, ये सारे आपके वाहन हैं, एक से बढ़कर एक वाहन, चाहे वो एम्बुलेंस हो, चाहे वो कार हो, चाहे वो ट्रक हो, चाहे वो कोई सा भी मशीन जैसा कार ही हो, जो आप लोग जितने भी वाहन के रूप में देखते हैं ना, वो सभी क्या होते हैं, वाहन के रूप में होते हैं और ये अम्ल वर्षा को आ, कह सकते हैं हम लोग आकर्षित करते हैं या अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, ये क्या है आपका, ये रिफाइनरी है जहां पर तेल क्या होता है, रिफाइन होता है, तो इसके कारण भी अम्ल वर्षा उत्पन्न होने की संभावना बढ़ती है। तो ये हमने देखा कारण को कुछ पॉइंट्स के थ्रू हम समझ रहे थे कि जब वायुमंडलीय प्रदूषक जैसे तत्व जैसे नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड वर्षा जल के साथ प्रतिक्रिया करते हैं और बारिश के साथ क्या करते हैं, प्रतिक्रिया करते हैं। जैसे हम एक और अच्छे से समझ सकते हैं, जैसे कलरफुल देखेंगे तो ये ब्लैक में हो गया है, ये आपका आसमान है, हम देख रहे थे कि ये आपका बादल है और ये जो गैस है, गैस हम रेड कलर में ले लेते हैं, तो ये गैस क्या होते हैं, जब ये ऊपर जाते हैं, जब ये ऊपर जाते हैं तो वर्षा का जल, वर्षा का जल हम जब ये वर्षा का जल नीचे आता है तो ये क्या होता है, इन लोगों में आपस में प्रतिक्रिया होता है, जिसके कारण यही वर्षा का जल का pH मान क्या हो जाता है, 5.6 से कम हो जाता है और यही जल क्या कहलाता है, और यही जल बाद में अम्ल वर्षा कहलाता है या एसिड रेन कहलाता है, जो हमारे लिए क्या होता है, बहुत ज्यादा नुकसानदायक होता है। आगे बढ़ेंगे, हमने ये भी देखा कि अम्ल वर्षा का मुख्य कारण वायु प्रदूषण है, एयर पोल्यूशन होता है। अम्लीय वर्षा का परिणाम तब होता है जब सल्फर डाइऑक्साइड SO2 और नाइट्रोजन ऑक्साइड NO2 वायुमंडल में उत्सर्जित होते हैं और पवन और वायु धाराओं द्वारा ले जाया करते हैं। तो ये सभी को हम कारणों में देख रहे थे। हम जानते हैं कि हम जो पानी पीते हैं उसका pH मान, जो शुद्ध पानी होता है उसका pH मान सात होता है। अगर सात से कम पानी का pH मान है तो निश्चित रूप से उसमें अम्ल की मात्रा है। तो ये किसकी बात हो गई, ये कारण की बात हो गई, ये हमने देखा। फिर हमने आगे देखा कि अम्लीय वर्षा की अगर परिभाषा की बात करें तो ये वह वर्षा होती है जिसमें मुख्य रूप से रासायनिक तत्व एवं प्रदूषण का मिश्रण होता है। ऑल ओवर हमने जाना कि अगर एयर पोल्यूशन हो रहा है तो निश्चित रूप से अम्ल वर्षा हमें देखने को मिलेगा। अगर हमारा एयर जितना प्योर होगा वहां पर अम्ल वर्षा के होने की संभावना उतनी ही कम होगी।
अम्लीय वर्षा का जल जब नदी में प्रभावित होता है तो हमने देखा कि नदी के जल का pH मान भी कम होने लगता है, जिससे जीवधारियों पर इनका क्या करता है, बुरा असर होता है और जीवधारियों का रहना कठिन हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। अब हम बात करेंगे अम्ल वर्षा के प्रभाव, इफेक्ट्स ऑफ एसिड रेन, क्या इफेक्ट्स पड़ते हैं, ये सारी चीजों को हम समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, अम्लीय वर्षा के कारण, यहाँ ध्यान दीजिएगा, अम्लीय वर्षा के कारण जंगलों को अत्यधिक संख्या में क्षति पहुंचती है। ये पूरा आप लोग देखेंगे ना, ये जो आप देख रहे हैं फॉग के रूप में, ये सब क्या होता है आपके अम्लीय वर्षा के कारण ही होता है, एसिड रेन के कारण होता है। आप देखिएगा पत्तियों का कलर बहुत अजीब होने लगता है, झरने लगते हैं, सूखने लगते हैं, मतलब बहुत खराब दिखने लगते हैं। तो ये पौधे पर क्या होता है, इनका बुरा असर होता है, बहुत ज्यादा इफेक्ट देखने को हमें मिलता है। तो पहला असर क्या हो गया, पहला असर हमें, पहला प्रभाव देखने को कहाँ मिलता है, जंगलों में। जंगलों में जो पेड़ पौधे होते हैं उनमें हमें देखने को मिलता है। ये तो हो गई किसकी बातें, पौधों की बातें। दूसरा, अम्लीय वर्षा से मछलियां जीवित तो रहती हैं। अब देखो अम्लीय वर्षा, अगर वर्षा का जल अम्लीय हो जाए और ये इन पर जाकर गिरे किसी नदी तालाब पे तो क्या असर होता है, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। तो अम्लीय वर्षा से मछलियां जीवित तो रहती हैं किंतु प्रजनन नहीं कर पाती हैं, जिससे मछलियां कम होने लगती हैं या हो सकती हैं। ये तो स्ट्रांग मछली की बात हो गई, लेकिन ऑल ओवर अगर हम बात करें तो उसकी भी बात सुनिएगा। कई जंगलों पर यह देखा गया है कि अम्लीय वर्षा के प्रभाव से, कई जगहों है यहाँ पर, कई जगहों पर यह देखा गया है कि अम्लीय वर्षा के प्रभाव से मछलियां भारी मात्रा में मर भी जाती है। तो आप लोग देख रहे हैं ना, ये मछली, आप लोग कभी-कभी देखते होंगे कि मछली मरी रहती है, तो ये किसके कारण होता है, आपके एसिड रेन के कारण। आप यहाँ पूरा देख सकते हैं, ये पूरा, ये क्या है, मछलियां मरी पड़ी हुई है, किसके कारण, आपके अम्लीय वर्षा के कारण। तो मुख्य रूप से जब क्या होता है, जब एसिड रेन होता है तो मछलियों की जो प्रजनन दर होती है उसमें कमी आने लगती है, लेकिन आमतौर पर ज्यादातर क्या होता है कि मछलियां समाप्त होने लगती हैं, खत्म होने लगती हैं, क्योंकि उन्हें ये बर्दाश्त नहीं होता है। तो अम्लीय वर्षा क्या है, हमारे लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह है। तो हमने अभी क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा कि अम्लीय वर्षा का जंगलों पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है, साथ ही अगर ये पानी पर गिर जाए तो उसके जीवों पर भी इसका बुरा असर देखने को मिलता है। उदाहरण के लिए मछली, आप इमेज के थ्रू देख सकते हैं। अगला है, ये हम देख चुके हैं। अगला है, अम्ल वर्षा के कारण मनुष्य तथा जानवरों में श्वसन की प्रक्रिया प्रभावित होती है, जिससे श्वसन में अवरोध उत्पन्न होता है। अभी हमने देखा कि आपके पौधों पर बुरा असर पड़ता है। दूसरा हमने देखा जल, जो जल में रहते हैं उन जीवधारियों पर बुरा असर पड़ता है, जैसे मछली। तीसरा हमने देखा कि चाहे वो मनुष्य हो या कोई अदर आपका जंतु हो, एनिमल हो, उस पर भी बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। उनका जो श्वसन प्रक्रिया होती है वो प्रभावित होती है। क्या होती है उन्हें, श्वसन, जो सांस लेने में तकलीफ होती है, ये समस्या हमें देखने को मिलती है। तो इसी चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए, ये जो एयर पोल्यूशन हो रहा है इस पर नियंत्रण रखना चाहिए।
अगला पॉइंट है, अम्ल वर्षा के कारण जल के पादपों का संरक्षण होता है, जिससे संक्षारण होता है, संरक्षण नहीं संक्षारण होता है। याद रखिएगा, संरक्षण का मतलब सुरक्षा होता है, सेफ्टी होती है, और संक्षारण मतलब नुकसान होता है। तो दोनों एक ही वर्ड है। संक्षारण मीन्स आपका होता है नुकसान और संरक्षण इसका मतलब होता है रक्षा या सुरक्षा। तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है कि अम्ल वर्षा के कारण जल के पादपों का संक्षारण होता है, नुकसान होता है, जिससे आयरन, लेड, कॉपर आदि धातुएं घुलकर पेय में पहुंच जाती हैं, जिससे जीव जंतुओं पर इसका बहुत बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। अब आप देख सकते हैं कि अम्ल वर्षा कितना खतरनाक हो सकता है हमारे लिए। अम्लीय वर्षा पत्थर और धातुओं से बनी मूर्तियों, भवनों तथा स्मारकों को भी प्रभावित करती है। क्यों प्रभावित करती है? क्योंकि अम्लीय वर्षा इनमें जो धातु जो होती है उनसे क्रिया करती है। अब ऐसा क्या होता है समझेंगे। जैसे हम उदाहरण के लिए ले सकते हैं कि आपका ताजमहल, ताजमहल की हम बात करें तो ये क्या करती है, ताजमहल किससे बना हुआ है आपका? संगमरमर से मिलकर बना हुआ है। और ये जो संगमरमर का पत्थर है इसमें क्या होता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट होता है, कैल्शियम कार्बोनेट, जिसके कारण क्या करती है, इससे ये रिएक्शन करती है और ये प्रभाव हमें देखने को मिलता है। समझेंगे उदाहरण के लिए, जैसे हम यहाँ पर क्या बात कर रहे थे, यहाँ पर हम बात कर रहे थे किसकी, कि अम्लीय वर्षा पत्थर तथा धातुओं से बनी मूर्तियों, भवनों तथा स्मारकों को प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए ताजमहल, यहाँ देखेंगे उदाहरण के लिए ताजमहल अम्ल वर्षा के कारण परिणामी अम्लीय वर्षा ताजमहल के संगमरमर कैल्शियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करती है। कैल्शियम, ये फॉर्मूला दिया है, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस आपका H two S O four sulphuric अम्ल है। फिर जब कैल्शियम कार्बोनेट और सल्फ्यूरिक अम्ल आपस में क्रिया करते हैं तो ये क्या बना लेते हैं, कैल्शियम सल्फेट बना लेती है। साथ ही आपका एच टू ओ मतलब जल और आपका कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। ये क्या है, रिएक्शन है। इस स्मारक को नुकसान पहुंचाती है जिससे ये रंगहीन और दीप्तिहीन हो जाता है। जैसे आप लोग देख सकते हो ये पुराना तस्वीर है और ये आपका प्रेजेंट का तस्वीर, आप लोग देख सकते हो कि कितना ज्यादा इसमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो इसमें पाए जाने वाला संगमरमर में क्या होता है, आपका कैल्शियम कार्बोनेट होता है, जिसमें क्या करता है, आपका जो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है वो उससे अभिक्रिया करता है और कैल्शियम सल्फेट बना लेता है, जिसके कारण क्या होता है, ये रंगहीन होने लगता है, इसका कलर निकलने लगता है। तो ये क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं, चाहे वो कोई सा भी इमारत हो। तो ये अम्ल वर्षा, क्योंकि अम्ल वर्षा में क्या देखने को मिल रहा है, अम्ल वर्षा में हमको एस ओ टू और एन ओ टू देखने को मिल रहा है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
अम्लीय वर्षा कृषि, पेड़ पौधे आदि को नुकसान पहुंचाती है क्योंकि इनकी वृद्धि के लिए आवश्यक पोषक तत्वों को अम्ल वर्षा घोलकर अलग कर देती है। अम्ल वर्षा प्राणियों के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदायक है। अब आप लोग पौधों की बात करते हैं, आप पौधे देख सकते हैं कि ये किसका प्रभाव है, ये अम्ल वर्षा के कारण पौधे कुछ इस तरह से हो गए। तो आप लोग इमेजिन कर सकते हैं कि अम्ल वर्षा कितना ज्यादा खतरनाक है। अगर हम मनुष्यों की बात करें या जंतुओं की बात करें तो सीधा इससे क्या होगा, सीधा इससे श्वसन की जो प्रक्रिया होती है वो प्रभावित होगी। अगर हम पौधों की बात करें तो आप लोग इमेज से समझ सकते हैं कि कितना बुरा हाल होता है। साथ ही जो जीव जंतु होते हैं उन्हें क्या होती है, निश्चित रूप से प्रजनन में प्रॉब्लम होती है और सांस लेने में, जैसे मछली, मछली क्या होती है, मर जाती है। तो ये सभी क्या है, अम्ल वर्षा के प्रभाव हैं। चलिए, हमने अभी क्या समझा, अभी हमने अम्ल वर्षा देखा। क्षार देखने से पहले हम देखेंगे सबसे पहले कि अम्ल वर्षा क्या होता है, अम्ल वर्षा किसके कारण होता है, साथ ही अम्ल वर्षा का क्या प्रभाव पड़ता है, ये सारी चीजों को हमने समझा। तो आज का जो एक छोटा सा टॉपिक था अम्ल वर्षा, वो हमने समाप्त कर लिया। आपका दूसरा टॉपिक है क्षार। क्षार अपने आप में एक अच्छा और बेहतरीन टॉपिक है, याद रखिएगा। आप लोगों का अगर आप लोग ईवीएस पढ़ रहे हैं तो यहाँ से सवाल देखने को मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप कोई सा भी एग्जाम दें। कल मिलेंगे हम एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही। Thank you. नोट्स बनाते चले और पढ़ते चले।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।